एक बर फिर से हर्दीब सिंग बाबा को इमाचुर प्रदेश इंटक का अध्यक्ष चुना गया है। इस दोरान सर्विस सहमती से हर्दीब सिंग बाबा को इमाचुर प्रदेश इंटक का अध्यक्ष चुना गया। अध्यक्ष बनने पर कॉंग्रेस कार्याले में उनका फूल मालाई पहना कर स्वागत किया गया। जुनावों के बाद वहां कुछ प्रस्ताव सर्विस स्वागत किया। जिनकी जानकारी हर्दीब सिंग ने प्रेसवारता के दौरां दी। सुनिए आगे क्या कुछ कहा नवनियुक्त इंटक अध्यक्ष बाबा हर्दीब सिंग ने। प्रदेश में हमारी इंटक जो है लगातार मजबीत हो रही है। आज पांचवी बार मुझे तेरा साल हो गए मैं इंटक में अपनी सेवा निभा रहा हूं। और आज पांचवी बार मुझे ये दैट्व जो सौंपा गया है आज इस कौंग्रिस पार्टी के प्रांगन में मैं आप सभी लोगों का जहां धन्यवाद करता हूं। आपको विश्वास दिलाता हूं कि आने वाले समय में जिस तरीके से हम लोगों ने स्वर्गे वीरबदर सिंग जी की सरकार के समय इंटक से जुड़े हुए हमारी यूनियन्स के मुद्दों को सरकार के और मैनेजमेंट डिपार्टमेंट के समक्ष उठाया और उनका निप कीमों को किसी तरीके शुरू करना आशाकारे करताओं को सरकारी इंपलॉई का दर्जा देना एचार टीसी में पीस मील वर्कर के लिए जो कॉंग्रेस पार्टी ने निती बनाई थी वीरबदर सिंग की सरकार में जब जीएस बाली जी ट्रांस्पोर्ट मिनिस्टर थे उस को जो है मजदूर हित में करमचारी हित में उसे लागू करना न्यूंतन वेतन जो है हिमाचल प्रदेश में जो है कम से कम 15,000 उपे हर वर्कर का होना आशा वर्कर्स को मिनिमूम वेज की कैटिकरी में लेके आना उनके लिए पॉलिसी बनाना और आंगनवारी को जो है मिनिम प्रेहरी श्री बालाजी हॉस्पिटल कांगडा हिमाचल